इस वीडियो में तुम जानोगे कैसे एआई टूल के बारे में जिसे यूज़ करके तुम अपनी नॉर्मल वीडियो को green screen video में कन्वर्ट कर सकते हो। यानी तुम्हें कोई एक्सटर्नल green screen purchase करने की ज़रूरत नहीं है। अपनी नॉर्मल वीडियो को शूट करो और उसको इस एआई टूल की मदद से green screen video में कन्वर्ट कर सकते हो और बाद में green screen हटाकर अपनी वीडियो के background में कोई भी background लगा सकते हो।
तो इसके लिए हम जिस वेबसाइट का यूज़ करने वाले हैं, इसका नाम है रनवे डॉट कॉम। इस वेबसाइट पे आने के बाद आपको सीधा साइन अप कर लेना है और अगर आपने साइन अप कर लिया तो लॉगिन करने के बाद आपको यहाँ बहुत सारे एआई रिलेटेड टूल मिल जाएंगे। तो यहाँ मैंने ऑलरेडी साइन अप करके रखा है तो मैं लॉगिन कर लेता हूँ। यहाँ वैसे तो हमें बहुत सारे एआई रिलेटेड टूल मिलेंगे, बट जो हमें चाहिए वो है थर्ड नंबर वाला। यहाँ पे इन्होंने मेंशन भी किया हुआ कि इसको यूज़ करके आप background को रिमूव वगैरह कर सकते हो। तो हमें इस पर क्लिक करना है। मेक श्योर कि इस वेबसाइट को यूज़ करते वक्त आपकी इंटरनेट कनेक्टिविटी जो वो काफ़ी अच्छी हो। तो इसके बाद हमें यहाँ अपलोड के सेक्शन में जाना है और उस वीडियो को सिलेक्ट करना है जिसमें हमें background रिमूव करना है। तो यहाँ मैं कोई सैम्पल वीडियो सिलेक्ट कर लेता हूँ। यहाँ मेरे पास बहुत सारी वीडियोस पड़ी हुई हैं, स्टॉक फुटेजेस, इसमें से मैं एक उठाता हूँ। तो यहाँ मैंने ये वीडियो सिलेक्ट कर ली। अब हमें इसके अपलोड होने तक का वेट करना होगा। तो इसके लिए इंटरनेट कनेक्टिविटी आपकी अच्छी होनी चाहिए। तो हम थोड़ा वेट कर लेते हैं, उसके बाद हमें इसको टाइमलाइन में लाना होगा। तो यहाँ हमारी वीडियो अपलोड हो चुकी है। अभी हमें इसको क्लिक करके यहाँ टाइमलाइन में लाना है। तो इसको ड्रैग करेंगे और रखेंगे हम टाइमलाइन पे। तो इसके बाद वीडियो को प्रोसेस होने में थोड़ा टाइम लग सकता है, सो बी पेशेंट, हमारा ऑलमोस्ट काम हो चुका है। तो इसके बाद हमें मार्क लगाने होंगे उन हिस्सों को और जिनको हम इस वीडियो में रखना चाहते हैं। तो यहाँ मैं मार्क लगा लेता हूँ उन बॉडी पार्ट्स को जिसको मैं वीडियो में रखना चाहता हूँ। तो यहाँ कोई लिमिट नहीं है, आप अपनी मर्ज़ी के हिसाब से मार्क लगा सकते हो। तो मैं यहाँ मैक्सिमम मार्क्स लगा रहा हूँ। तो जिन पार्ट्स पे हमने मार्क लगाया था एआई उनको वीडियो में रख लेगा और बाकी का पार्ट रिमूव कर देगा। बट अगर आपका कोई पार्ट बीच में रह जाता है तो यहाँ पे हमें ब्रश का एक टूल मिल जाता है। यहाँ पे इंक्लूड एक्सक्लूड दोनों ऑप्शन मिलते हैं। आप किसी पार्ट को इंक्लूड भी कर सकते हो और एक्सक्लूड भी कर सकते हो। तो अगर आपकी वीडियो में काफ़ी ज़्यादा मूवमेंट है तो आप इस ब्रश टूल को यूज़ कर सकते हो और फ्रेम बाय फ्रेम सिलेक्ट कर सकते हो या फिर कोई भी पार्ट को रिमूव कर सकते हो। तो इसके बाद जब आपकी मास्किंग कंप्लीट हो जाएगी तो नीचे आके आपको ट्रांसपेरेंसी को एकदम फुल कर देना है हंड्रेड पे और उसके बाद डन मास्किंग पे क्लिक कर देना है। तो इतना पार्ट कंप्लीट होने के बाद यहाँ एक्सपोर्ट पे क्लिक करोगे तो और भी बहुत से ऑप्शन मिलेंगे कि background का जो कलर है वो ग्रीन रखना है, ब्लू या फिर जो भी कलर आपको रखना रख सकते हो। तो कुछ जगह पे ब्लू स्क्रीन यूज़ होती है, कहीं पे जो है वो green screen यूज़ होती है। आप अपनी प्रेफरेंस के अकॉर्डिंग रख सकते हो। तो यहाँ मैं ग्रीन सिलेक्ट कर लेता हूँ और यहाँ 720 पिक्सल पे हम इसको एक्सपोर्ट कर सकते हैं। तो अगर तुम्हें इससे भी हाई रेजोल्यूशन पे अपनी वीडियो को एक्सपोर्ट करना है तो उनकी पेड सर्विसेज को ज्वाइन कर सकते हो, पर यहाँ हम फ्री वर्जन को यूज़ कर रहे हैं तो यहाँ हम 720 पिक्सल पे एक्सपोर्ट कर लेंगे। तो यहाँ मैं प्रीव्यू पे क्लिक करता हूँ, तुम देख सकते हो कि काफ़ी अच्छे तरीके से एआई की मदद से हमारे background जो है वो रिमूव हो चुका है और उसकी जगह green screen ऐड हो चुकी है। तो इसको हम डाउनलोड कर लेंगे। तो अब इस वीडियो को डाउनलोड करने के लिए हम जाएंगे इस होम मेन्यू में और होम पे क्लिक करने के बाद यहाँ एसेट में जाएंगे और हमारी वीडियो अभी एक्सपोर्ट हो रही है, इसलिए अभी विजिबल नहीं है, तो एक्सपोर्ट होने देते हैं। तो एक्सपोर्ट होने के बाद हमें कुछ इस तरह से दिखाई देगी। तो यहाँ हमारी वीडियो लिस्टेड हो चुकी है। तो इन टू डॉट पे क्लिक करेंगे, यहाँ डाउनलोड का ऑप्शन दिखेगा, तो इसको सिंपली हम डाउनलोड कर लेंगे। तो यहाँ डाउनलोड सेक्शन में तुम देख सकते हो अभी वीडियो डाउनलोड हो रही है। तो डाउनलोड हो चुकी है, तो अभी मैं आपको फाइल में जाके दिखा देता हूँ। तो अभी हमारी वीडियो डाउनलोड हो चुकी है। तो अभी मैं चलता हूँ फाइल मैनेजर पे, ये मैं गया डाउनलोड सेक्शन में और मैं वीडियो को प्ले करके दिखा देता हूँ। तो अभी देख सकते हो आप कितने अच्छे तरीके से एआई टूल की मदद से हमने background को रिमूव कर दिया और पीछे green screen को अप्लाई कर दिया। तो इस green screen को हटाकर तुम कोई भी background लगा सकते हो। This AI tool is really great अगर आप इसको अच्छे से यूज़ करना सीख जाते हो तो।